नमस्कार दोस्तों, Real Headlines News Channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपका अपना अमित लक्की धवन लेकर आया हूं राजस्थान के जयपुर से एक बड़ी खबर। फर्जी इंस्पेक्टर की कहानियां आपने बहुत सुनी होगी, आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं Farzi Mahila Thanedar बनकर 2 साल Police Center Mein Training करती रही महिला, अफसरों के साथ टेनिस खेलती, मंदिरों में वीआईपी ट्रीटमेंट, थानेदारों को धमकाया तो खुला राज। आप स्क्रीन पर दिख रही महिला का नाम मोना बुगालिया है। मोना ने बिना भर्ती परीक्षा पास किए 2 साल पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में ट्रेनिंग तक ले ली। एडीजी के साथ टेनिस खेलती, पूर्व डीजीपी की बेटी के साथ शरीक हुई, मंदिरों में वर्दी का दोष दिखाकर वीआईपी दर्शन किए। सब इंस्पेक्टरों के व्हाट्सएप ग्रुप में एक टॉपिक पर बहस के दौरान सब इंस्पेक्टर को धमकाने से मोना के फर्जीवाड़े का खुलासा हो गया। अब आरपीए ने मोना के खिलाफ शास्त्री नगर थाने में मामला दर्ज किया है। आइए जानते हैं कैसे बिना भर्ती परीक्षा पास किए मोना पुलिस ट्रेनिंग की एकेडमी में दाखिल हो गई। नागौर जिले के निम्बा के बांस में रहने वाली मोना बुगालिया सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रही थी। भर्ती परीक्षा में तैयारी न होने पर मोना ने अपने 3 साल पहले जब अंतिम रिजल्ट आया तो मोना ने सोशल मीडिया पर खुद के सब इंस्पेक्टर में चयनित होने की खबर फैलाई। रिश्तेदारों और गांव के लोगों ने सिलेक्शन पर बधाई दी। मोना हर किसी को अपने संघर्ष की कहानी बताने लगी, कैसे परिवार की आर्थिक हालात कमजोर होने के बावजूद उसने संघर्ष से मुकाम हासिल किया। आरपीए में दो अलग अलग के ट्रेनिंग के कंफ्यूजन का फायदा उठाकर एंट्री ली। मोना बैच 48 की ट्रेनिंग में सबको बताती थी कि वो स्पोर्ट्स कोटे से है और स्पोर्ट्स कोटे में कोई पूछता था तो उनको बताती थी कि वो बैच 48 की ट्रेनिंग में है। लेकिन दोनों जगह पर वह ट्रेनिंग लेती रही, दोनों जगह पर वह झूठ बोलती रही। खुद को आईबी की सब इंस्पेक्टर भी बताती थी मोना बुगालिया। अब अपने समझते हैं कि फर्जी सब इंस्पेक्टर बनने से मोना को क्या फायदा मिला। इससे मोना को बहुत अच्छा फायदा मिला क्योंकि मोना की जिंदगी जो वो है वो ऐश की जिंदगी हो गई थी। सबसे पहला, जिस कोचिंग सेंटर में मोना कोचिंग लेती थी उसी कोचिंग सेंटर वाले मोटिवेशन स्पीच के लिए मोना को बुलाने लगे। दूसरा फायदा, एडीजी के साथ रोज टेनिस खेलती थी। पूर्व डीजीपी की बेटी की शादी में भी मोना गई थी। इसके अलावा ट्रेनिंग सेंटर में कई महिला सब इंस्पेक्टर को मोना ने अपना दोस्त बनाया। वीआईपी बनकर मंदिरों के दर्शन करती थी। गांवों में 26 जनवरी और 15 अगस्त के समारोह में मोना गेस्ट भी बनती थी।
अधिकारी की पकड़ में क्यों नहीं आया यह फर्जीवाड़ा? क्योंकि इंडोर क्लास अटेंड नहीं करती थी मोना, वहीं कैंटीन स्विमिंग पूल में मिलती थी सभी सब इंस्पेक्टर से मोना। क्वार्टर्स वाले गेट से एंटर होती थी मोना। आरपीए में घुसने के लिए 2 यूनिफॉर्म बनवाई गई थी। कैसे खुला मोना का राज? आरपीए में ट्रेनिंग कर रहे बैच 48 के सब इंस्पेक्टर ने व्हाट्सएप पर गपशप नाम से ग्रुप बना रखा था। इस ग्रुप पर करीब 4 दिन पहले किसी टॉपिक पर सब इंस्पेक्टर के बीच डिस्कशन चल रहा था। इस दौरान मोना को एक दूसरे सब इंस्पेक्टर से बहस हो गई। मोना ने सब इंस्पेक्टर और उसके साथियों को बहस के बाद व्हाट्सएप पर धमकी दी कि उन्हें वो आरपीए ट्रेनिंग सेंटर से बाहर निकलवा देगी। सब इंस्पेक्टर से मोना ने कहा कि अभी तुम्हारी नौकरी चालू हुई है, तुम जिस दिन बड़े अधिकारी के लपेटे में आए तो हवा निकल जाएगी। अब तुम्हें यहां से निकलोगे, सुबह तुम्हें पता चल जाएगा कि मैं क्या चीज हूं। बहस के बाद सब इंस्पेक्टर ने शुरू की जांच। व्हाट्सएप ग्रुप में बहस हुई तो उस सब इंस्पेक्टर ने मोना की जांच शुरू की। सब इंस्पेक्टर सभी बैच के कैंडिडेट की लिस्ट ली, उसमें मोना का नाम ढूंढने लगा। मोना का नाम किसी भी बैच में नहीं था। इस सब इंस्पेक्टर को यकीन हो गया कि मोना कुछ छिपा रही है। उसमें आरपीए के अधिकारियों से मोना की शिकायत की। शिकायत के बाद जांच हुई तो मोना के फर्जी सब इंस्पेक्टर बनकर ट्रेनिंग करने के राज का खुलासा हो गया। शास्त्री नगर थाने में मोना के खिलाफ मामला दर्ज हो चुका है। मोना के खिलाफ 11 सितंबर 2023 तक सैंडविच कोर्स में फर्जी सब इंस्पेक्टर बनकर ट्रेनिंग करने पर आईपीसी की धारा 419, 468, 469 व 66 DIT act और धारा 61 राजस्थान पुलिस एक्ट 2007 के तहत मामला दर्ज हुआ है। Farzi Mahila Thanedar मोना के खिलाफ 28 सितंबर को मामला दर्ज हुआ, लेकिन अब तक वो पुलिस की गिरफ्त से दूर है। 2 साल में 4 फेज की ट्रेनिंग करके बनते हैं सब इंस्पेक्टर। वहीं फाउंडेशन और basic training, field training, probational time, sandwich course. ऐसी ही ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर दें और हमारे Facebook, Instagram page को फॉलो जरूर कर दें, जिससे हमारे द्वारा कोई भी बड़ी खबर, न्यूज, घटना, स्टोरी डाली जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जल्द मिलता हूं आपसे एक और बड़ी खबर के साथ। आपका अपना अमित लक्की धवन। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।